नमस्कार, आज हम 25 october 2020 के करंट अफेयर डिस्कस करेंगे। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए, press the bell icon. PDF आप टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं और टेलीग्राम चैनल का जो लिंक है वह डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन है। और कल हमने आपको आईएमएफ की जगह पर आईएलओ बोल दिया था। एक्चुअली जो कल का क्वेश्चन था वो ये था कि हाल ही में कौन सा देश आईएमएफ में एक सौ नब्बेवें सदस्य के रूप में शामिल हुआ है। और मैंने आईएमएफ की जगह ये बोल दिया था आपको कि आईएलओ का एक सौ नब्बेवां सदस्य के रूप में कौन शामिल हुआ है। तो जो ये थोड़ा मिस्टेक था तो उसके लिए सॉरी, और आप इसे ना आईएमएफ ध्यान रखना, ठीक है। और एक सौ नौवां जो सदस्य है वह अंडोरा है। आज का डिस्कशन स्टार्ट करते हैं और आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य में पीएम ने किसान सूर्योदय योजना शुरू की है? तो जो किसान सूर्योदय योजना है वह गुजरात में शुरू की गई है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने लॉन्च की है किसान सूर्योदय योजना, जो कि डे टाइम पे फार्मर्स को, मतलब दिन में फार्मर्स को इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड करी जाएगी इस योजना में, ठीक है। यह जो इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड की जाएगी फार्मर्स को वह गुजरात की तीन डिस्ट्रिक्ट्स में प्रोवाइड की जाएगी, जो कि हैं गिर सोमनाथ, पाटन और दाहोद, ठीक है। ये तीन डिस्ट्रिक्ट है और अगले तीन साल में पूरे गुजरात को इस स्कीम में कवर किया जाएगा। इससे फार्मर्स को हेल्प मिलेगी माइक्रो इरिगेशन को अरेंज करने में, क्योंकि दिन के टाइम जो इलेक्ट्रिसिटी मिलेगी उससे उन्हें माइक्रो इरिगेशन में फैसिलिटी प्रोवाइड की जाएगी। Actually prime minister Narendra Modi के द्वारा जो है वह गुजरात में तीन प्रोजेक्ट जो है वह लॉन्च किए गए, जिसमें से एक प्रोजेक्ट था किसान सूर्योदय योजना और बाकी के जो दो प्रोजेक्ट है उसमें ये है कि प्राइम मिनिस्टर मोदी ने इनॉग्रेट किया है इंडिया का biggest cardiac hospital UN Mehta institute of cardiology and research centre, जो कि अहमदाबाद में सिविल हॉस्पिटल हॉस्पिटल कैंपस में इस इंस्टीट्यूट को इनॉग्रेट किया गया है। नेक्स्ट है, इन्हीं के साथ इन्होंने Girnar hill ropeway project Junagadh में लॉन्च किया है, ठीक है। कुछ रिवीजन गुजरात के बारे में। मुंद्रा पोर्ट यह लार्जेस्ट प्राइवेट पोर्ट है जो कि गुजरात में स्थित है। स्टार्टअप इकोसिस्टम को सपोर्ट करने में जो स्टेट्स की रैंकिंग निकाली गई थी उसमें टॉप किया है गुजरात ने। Quality control lab sea food export, जो बाहर को एक्सपोर्ट किए जाते हैं जो सी के फूड, उसकी क्वालिटी को कंट्रोल करने के लिए जो लैब है वह इस्टेब्लिश गुजरात में ही की गई थी। नीति आयोग के द्वारा एक रिपोर्ट रिलीज़ की जाती है, मतलब एक इंडेक्स, और जिस इंडेक्स का नाम है एक्सपोर्ट प्रिपेयर्डनेस इंडेक्स, इसमें टॉप किया है गुजरात ने।
गुजरात ने अनाउंस किया है कि वह फर्स्ट सी प्लेन सर्विसेज जो है वह चलाएगा। मुख्यमंत्री महिला उत्कर्ष योजना, ठीक है, यह गुजरात में ही लॉन्च की गई है। Digital Seva Setu programme rural areas में गुजरात में ही अनाउंस किया गया है। कैल्शियम नाइट्रेट और बोरोनेटेड कैल्शियम नाइट्रेट की इंडिजीनियस वैरायटी गुजरात में ही लॉन्च की गई है। गरबा डांस जो है वो गुजरात में परफॉर्म किया जाता है और गुजरात नहीं स्टार्ट की है, ये मैंने आपको बता दिया यहाँ पे, ठीक। अगर हम कुछ स्टैटिक इन्फॉर्मेशन की बात करें तो यहाँ के सीएम हैं विजय राम निकलाल रूपानी और यहाँ के गवर्नर हैं आचार्य देवव्रत। और अगर हम यहाँ के नेशनल पार्क की बात करें तो यहाँ पर Vansda national park, black buck national park, Gir national park, marine gulf of Kutch national park. Gujarat की लोकेशन भी एक बार मैप में देख लेते हैं, कई बार लोकेशन से भी कुछ QUESTIONS बन जाते हैं। गुजरात जिसकी कैपिटल गांधीनगर है, राजस्थान नॉर्थ में, मध्य प्रदेश ईस्ट में, महाराष्ट्र साउथ में। और अगर हम और स्टैटिक इन्फॉर्मेशन की बात करें कि गुजरात में कौन-कौन से प्लेसेस हैं जहां पर मैग्नीज का प्रोडक्शन होता है, तो वह है बनासकांठा, बड़ोदरा, पंचमहल, छोटा उदयपुर। और अगर हम बॉक्साइट प्रोडक्शन की बात करें गुजरात में तो वह है कच्छ, जामनगर, जूनागढ़, अमरेली, साबरकांठा और खेड़ा। अभी बताया भी था मैंने, एक न्यूज़ भी दी थी कि प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने जूनागढ़ में ही जो अभी रोपवे जो है वह बनाया है, ठीक है। जो अभी तीन प्रोजेक्ट जो गुजरात के लिए इम्प्लीमेंट किए हैं, इनॉग्रेट किए हैं, उनमें से एक जूनागढ़ के लिए भी एक प्रोजेक्ट था ना, यहाँ पर रोपवे जो है वह सर्विस प्रोवाइड की जा रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, औद्योगिक श्रमिकों के लिए उपभोक्ता मूल्य सूचकांक का आधार वर्ष क्या है? और इसका सही आंसर है ऑप्शन डी 2016। 2016 जो है वह अब कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स होगा इंडस्ट्रियल वर्कर के लिए base year. Labour and employment ministry के द्वारा जो है अभी हाल ही में इंडस्ट्रियल वर्कर के लिए, इंडस्ट्रियल जो वर्कर्स होते हैं उनके लिए कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स जो है वह रिवाइज किया गया है, उसका बेस ईयर रिवाइज किया गया है। पहले जो बेस ईयर था सीपीआई इंडस्ट्रियल वर्कर्स के लिए वह 2001 था और अब बेस ईयर कितना हो गया 2016। अब इससे जो रिफ्लेक्ट हुआ है और क्या क्या चेंज हुए हैं उसका रिफ्लेक्शन देखते हैं, ठीक है। अब जो वेटेज है वह दिया जाएगा, दिया गया है एक्चुअली हेल्थ, एजुकेशन, रिक्रिएशन, इन सब जो एक्सपेंसिव है इनको वेटेज दिया गया है, जबकि फूड और बेवरेजेस पर जो वेटेज है वह अब कम कर दिया गया है। सीपीआई की जो इंडस्ट्रियल वर्कर्स की जो बास्केट है अब उसके अंदर टोटल 463 आइटम्स हो गए हैं। लेबर एंड एम्प्लॉयमेंट सेक्रेटरी जो अपूर्वा चंद्रा है उन्होंने बोला है कि इस इंडेक्स को अब हम हर पाँच साल में रिवाइज करेंगे। ये कोई फर्स्ट टाइम नहीं है जब यह इंडेक्स रिवाइज हुई है, इससे पहले भी कई बार यह इंडेक्स रिवाइज हो चुकी है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य में दुनिया के सबसे लंबे मंदिर रोपवे परियोजना शुरू की है? अभी मैंने आपको बताया भी था ये बड़ोदरा में रोपवे परियोजना प्रोजेक्ट के बारे में, वह गुजरात है। तो इसका सही आंसर है कि गुजरात में, ठीक है, गुजरात के जूनागढ़ में गिरनार पर लॉन्च की गई है वर्ल्ड की लॉन्गेस्ट रैम्प टेम्पल रोपवे प्रोजेक्ट, ठीक है। ये जो लॉन्गेस्ट टेम्पल रोपवे है वह कहाँ पर है? गुजरात के या जूनागढ़ में, ठीक है, गिरनार पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बूमला बॉर्डर पास समाचारों में है, यह किस राज्य में स्थित है? तो ये जो बूमला बॉर्डर पास जो है वह अरुणाचल प्रदेश में स्थित है, ये जो पास है बॉर्डर पास, ठीक है। और अभी यह न्यूज़ में इसलिए है क्योंकि यहाँ पर वार मेमोरियल जो है वह कंस्ट्रक्ट किया गया है बूमला पर। एक यहाँ पे आप देख सकते हैं एक वार मेमोरियल जो है वह कंस्ट्रक्ट किया गया है बूमला पर, जहाँ पर जोगिंदर सिंह जो सिख रेजिमेंट की फर्स्ट बटालियन, ठीक है, उसके जो जोगिंदर सिंह थे, ठीक है, उन्होंने यहाँ पर सुप्रीम सेक्रीफाइस दिया था, ठीक है। जोगिंदर सिंह जो कि सिख रेजिमेंट के, ठीक है, जो सिख रेजिमेंट की जो बटालियन थी फर्स्ट बटालियन, ठीक है, उसके जो सब जोगिंदर सिंह जो थे, ठीक है, जो हेड थे, उन्होंने यहाँ पर सुप्रीम सेक्रीफाइस दिया था बूमला पे। तो उनको और उनकी टीम को सम्मान देने के लिए यहाँ पर वार मेमोरियल जो है वह बनाया गया है। सब जोगिंदर सिंह के, ठीक है, जो कि फर्स्ट बटालियन के सिख रेजिमेंट थे, जिन्होंने 1962 में जब साइनो इंडियन मतलब जो चाइना और इंडिया का जो वार हुआ था उस टाइम पर, ठीक है, इन्होंने ईस्टर्न थिएटर से, जो ईस्टर्न थिएटर से इन्होंने परमवीर चक्र जो है वह रिसीव किया था। परमवीर चक्र जो कि हाईएस्ट गैलेंट्री अवार्ड है। और आगे होगा समझ में, एक्चुअली न्यूज़ में इसीलिए है बूमला क्योंकि यहाँ पर एक वार मेमोरियल बनाया जा रहा है, ठीक है, और जो किसकी याद में मनाया जा रहा है वह जोगिंदर सिंह और उनकी जो पूरी बटालियन थी उनकी, उनको समर्पित करने के लिए यह बूमला पे वार मेमोरियल बनाया जा रहा है, बनाया गया, एक्चुअली इसका इनॉग्रेशन किया गया। रिवीजन कर लेते हैं कुछ अरुणाचल प्रदेश के बारे में। नेप-, नेचीपू टनल, नेचीपू टनल जो है वह अरुणाचल प्रदेश में ही सिचुएटेड है। और स्टैटिक इन्फॉर्मेशन की बात करें तो पेमा खांडू जो है वह सीएम है और बीडी मिश्रा यहाँ के गवर्नर हैं। और अगर हम यहाँ पे नेशनल पार्क और टाइगर रिजर्व की बात करें तो यहाँ पर मौलिंग नेशनल पार्क जो नाम दफ़ा है वह टाइगर रिजर्व भी है और, और नेशनल पार्क भी है, ठीक है। कामलैंग टाइगर, टाइगर रिजर्व है और पाके जो है वह टाइगर रिजर्व है। अरुणाचल प्रदेश की लोकेशन एक बार मैप में आप देख लीजिए। अरुणाचल प्रदेश, यहाँ पर भूटान है, यहाँ पर असम है और यहाँ पर नागालैंड।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following introduce the facial recognition system to access the digital document. निम्नलिखित में से किसने डिजिटल दस्तावेजों के लिए चेहरे की पहचान प्रणाली शुरू की है? तो इसका सही आंसर है option C, CBSE. Central board of secondary education, जो कि सीबीएसई की फुल फॉर्म है, इन्होंने इंट्रोड्यूस किया है फेशियल रिकॉग्निशन सिस्टम, जो कि जो सीबीएसई के जो टेंथ और ट्वेल्थ क्लास के जो स्टूडेंट हैं वह डिजिटल डॉक्यूमेंट को अब फेशियल रिकॉग्निशन सिस्टम के द्वारा, ठीक है, एक्सेस कर सकते हैं। मतलब अपने जो सारे डॉक्यूमेंट्स हैं वह फेस को रिकॉग्नाइज कर लेगा या सिस्टम, फेशियल रिकॉग्निशन सिस्टम, और सारे डिजिटल डॉक्यूमेंट्स जो है वह एक्सेस किए जा सकते हैं, मतलब प्राप्त किए जा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना को लागू करने के लिए किस जिले ने शीर्ष तीस जिलों की सूची में शीर्ष स्थान प्राप्त किया है? और इसका सही आंसर है ऑप्शन ए मंडी, जो कि हिमाचल प्रदेश का एक डिस्ट्रिक्ट है। और प्रधान, ठीक है, यू अब और ये जो, जो इंडेक्स निकाली गई है, ठीक है, जो परफॉर्मेंस निकाली गई है डिस्ट्रिक्ट्स की, वह union ministry of rural development के द्वारा यह डेटा डिक्लेयर किया गया है प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना से रिलेटेड। अगर ये जो हमने डिस्ट्रिक्ट की बात करी तो मंडी ने टॉप किया है, जबकि हिमाचल प्रदेश को भी देखा जाए स्टेट वाइज तो यह इसने सेकंड पोजीशन जो है वह प्राप्त की है। ठीक है, यहाँ पे लिखा हुआ है सिक्योर सेकंड पोजीशन, आप देख सकते हैं। अब हम जानते हैं इस स्कीम के बारे में, प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना, इसे 2000 में, ठीक है, लेट श्री अटल बिहारी वाजपेयी के द्वारा इसे लॉन्च किया गया था और इस स्कीम को इम्प्लीमेंट किया जाता है मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट के द्वारा। उस वक्त यह एक सेंट्रल स्पॉन्सर्ड स्कीम थी, लेकिन नवंबर 2015 में गवर्नमेंट ने डिसाइड किया कि इसके लिए जो फंडेड किया जाएगा वह 60% गवर्नमेंट के द्वारा दिया जाएगा और 40% जो है वह स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा दिया जाएगा, और यह रिकमेंडेशन दी गई थी फोर्टीन फाइनेंस कमीशन के द्वारा। कुछ रिवीजन हिमाचल प्रदेश के बारे में, विजिटर सर्वे सिस्टम और e night beat checking system Himachal police ने इनॉग्रेट मतलब लॉन्च किया है, यह दोनों ही जो सिस्टम्स है उनको, ठीक है। फागली फेस्टिवल जो है वह यांगपा विलेज जो कि किन्नौर डिस्ट्रिक्ट का एक गांव है वहां पर मनाया जाता है। ई संजीवनी ओपीडी यह हिमाचल प्रदेश गवर्नमेंट के द्वारा ही स्टार्ट किया गया है। Nadaun police station best police स्टेशनों में से एक है। शिनकुन ला टनल जो कि हिमाचल प्रदेश को लद्दाख से जोड़ेगा।
Active case finding campaign Himachal Pradesh में ही चलाया गया है। निगाह प्रोग्राम हिमाचल प्रदेश में चलाया गया। पंचवटी योजना रूरल एरिया में जो सीनियर सिटीजन्स हैं उनके लिए यह स्कीम लॉन्च की गई है। <clears throat> धौला सिद्ध हाइड्रो प्रोजेक्ट यह हिमाचल प्रदेश में ही लोकेटेड है और अभी हाल ही में C S I R I H B T ने इंट्रोड्यूस किया है ऐसा फोइटिडा कल्टीवेशन, मतलब हींग का कल्टीवेशन अगर हमारी कंट्री में सबसे पहले हुआ है तो हिमाचल प्रदेश में ही हींग का कल्टीवेशन को इंट्रोड्यूस किया है। स्टैटिक इन्फॉर्मेशन की बात करें तो great Himalayan national park, Kheerganga national park, Indra Kila national park, Simbalbara national park, Pin valley national park. Governor है यहाँ के बंदारू दत्तात्रेय और सीएम है जयराम ठाकुर। लोकेशन भी एक बार मैप में देख लीजिए, ये आप मैप में देख सकते हैं, ये हिमाचल प्रदेश है, ठीक है, हिमाचल प्रदेश, शिमला इसकी कैपिटल है। Ladakh union territory, Jammu and Kashmir union territory, Punjab, Haryana, Uttar Pradesh, Uttarakhand. Next question है, लेबना, लेबनान के प्रधानमंत्री के रूप में किसे चुना गया है? और इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, सैद अल हरीरी। ठीक है, यह लेबनान के प्राइम मिनिस्टर के रूप में इन्हें चुना गया है। फॉर्मर लेबनान प्राइम मिनिस्टर, ठीक है, साद अल हरीरी, जिन्हें दोबारा से रिपॉइंटमेंट मिल गई है इसी पोस्ट पर। ठीक है, कैपिटल जो है वो लेबनान की, लेबनान की बैरूत है। करेंसी जो है वह लेबनीज पाउंड है। और लोकेशन आप मैप में देख सकते हैं, ये लेबनान है, यहाँ पर मेडिटेरियन सी जो वाटर बॉडी है। नॉर्थ और ईस्ट की बात करें तो सीरिया आता है, साउथ में इसराइल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य ने डाक विभाग की सुकन्या समृद्धि योजना के माध्यम से भाग्य लक्ष्मी योजना को लागू करने की मंजूरी दे दी है? और इसका सही आंसर है ऑप्शन डी, कर्नाटका। एक्चुअली क्या है, कर्नाटका में यह एक स्कीम है भाग्य लक्ष्मी स्कीम, यह चलाई जा रही है, मतलब पहले से ही चलती आ रही है, लेकिन इसे इम्प्लीमेंट किया जाता था एलआईसी के द्वारा। अब इन्होंने स्विच कर दिया है, एलआईसी को इम्प्लीमेंट एजेंसी को स्विच करके अब इन्होंने यह डाक विभाग को दे दिया है, मतलब पोस्टल डिपार्टमेंट अब इस स्कीम की जो है वह इम्प्लीमेंटिंग एजेंसी होगी। आपको समझ में आ गया होगा, मेन इशू यही है कि इन्होंने अपने जो इम्प्लीमेंटिंग एजेंसी है उसे स्विच कर दिया है। पहले एलआईसी थी, अब इसकी जो इम्प्लीमेंटिंग एजेंसी होगी भाग्य लक्ष्मी योजना की, वह पोस्टल डिपार्टमेंट होगा। और भाग्य लक्ष्मी योजना में एक्चुअली जो गर्ल्स चाइल्ड होती हैं, जब वो 18 साल की हो जाएंगे उन्हें 1 लाख रुपए दिया जाता है इस स्कीम में। और जो गर्ल्स बिलोंग करती हैं बिलो पॉवर्टी लाइन फैमिली से।
कुछ रिवीजन, कर्नाटका ने इनॉग्रेट किया है R T P C R COVID nineteen mobile lab. P M R U unit जो है वह सेटअप की गई है कर्नाटका में ही। ट्रांजिट होम जो है वो माइग्रेंट वर्कर्स के लिए कर्नाटका में ही बनाए जा रहे हैं। सूची स्कीम जो है वह कर्नाटका की ही एक स्कीम है। और first integrated air ambulance service जो है वह भी कर्नाटका में ही लॉन्च की गई है। कर्नाटका ने लॉन्च किया, ये वही सेम है, ठीक है, ये एक लाइन काट ही देती हूँ। यहाँ के सीएम है बी एस येदियुरप्पा, गवर्नर है यहाँ के बाजू भाई रुदा भाई बाला। यहाँ पे जो नेशनल पार्क है वह Bandipur national park, Bannerghatta national park, Anshi national park, Kudremukh national park और Nagarhole Rajiv Gandhi national park. Next question है, संयुक्त राष्ट्र दिवस 24 अक्टूबर 1945 को अस्तित्व में आया। निम्नलिखित में से किसने यूनाइटेड नेशन नाम दिया था? ये गया नहीं था, ये दिया था, ठीक है। तो ये जो नाम है यूनाइटेड नेशन वह फ्रैंकलिन डी रूजवेल्ट इनके द्वारा दिया गया था और यह यूएसए के प्राइम मिनिस्टर, यूएसए के प्रेसिडेंट थे, यह यूनाइटेड स्टेट के प्रेसिडेंट थे उस टाइम पे, ठीक है, फ्रैंकलिन डी रूजवेल्ट, जिनके द्वारा सेकेंड वर्ल्ड वॉर के टाइम पर 1 जनवरी 1942 को डिक्लेरेशन की गई थी यूनाइटेड नेशन की, ठीक है। अब इसकी थोड़ी हिस्ट्री जानते हैं, ठीक है। छब्बीस जनवरी, छब्बीस जून, सॉरी, छब्बीस जून उन्नीस सौ पैंतालीस, आप यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है। 26 जून 1945 को जो चार्टर था यूनाइटेड नेशन का वह 15 कंट्रीज़ ने, 15 कंट्रीज़ जो रिप्रेजेंटेटिव थी उन्होंने साइन किया था। पोलैंड ने इस रिप्रेजेंटेटिव को, इस चार्टर को बाद में साइन किया था, ठीक है। टोटल जो रिप्रेजेंटेटिव हो गए थे वह 51 मेंबर स्टेट्स थे। ऑफिशियली जो एग्जिस्टेंस में जब आया यूनिट यूनाइटेड नेशन वह डेट है 24 अक्टूबर 1945, जब यूनाइटेड नेशन ऑफिशियली एग्जिस्टेंस में आया, ठीक है। और ये जो चार्टर था इसे रेटिफाई किया गया था China, France, Soviet Union, United Kingdom और यूनाइटेड स्टेट के द्वारा, ठीक है, जिन्हें हम यूनाइटेड सिक्योरिटी काउंसिलिंग के परमानेंट मेंबर भी बोलते हैं और ये सारे पी फाइव कंट्रीज़ भी बोली जाती हैं, ये पांचों कंट्रीज़, ठीक है, इनके द्वारा जो है वह इसे रेटिफाई किया गया था यूनाइटेड नेशन को। यूनाइटेड नेशन जब बनाया गया था तो जो इसको लेके जो पर्पस और एम था वो आज उतना फुलफिल नहीं होता, ठीक है। जिस सोच के साथ यूनाइटेड नेशन को स्टैब्लिश किया गया था 1945 में, वो आज पूरी इसको यह फुलफिल नहीं कर पाता, ठीक है। यूनाइटेड नेशन उस बेसिस पे काम नहीं कर रहा है क्योंकि ये जो पी फाइव जो मेंबर्स हैं इनमें बदलाव की ज़रूरत है, ठीक है, क्योंकि हमेशा कोई भी इशूज़ होता है तो पी फाइव में क्या होता है, ये जो सारी कंट्रीज़ हैं यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिलिंग के जो परमानेंट मेंबर्स हैं, अगर एक की भी सहमति नहीं होती है ना तो जो पूरा जो, जो भी डिस्कशन होता है वो ख़त्म हो जाता है। अगर एक ने बोला कि नहीं राजी नहीं है तो फिर वो प-, वो जो एम जो होता है किसी भी किसी भी बिल वगैरह या किसी चीज़ को भी लेकर, ठीक है, बिल तो नहीं बोलेंगे, किसी भी इश्यूज़ पर अगर ये बात करते हैं और एक भी अगर डिसएग्री हो जाता है तो वो इश्यूज़ जो है वह कैंसिल हो जाता है। तो इसमें ना बदलाव की ज़रूरत है, क्योंकि यूनाइटेड नेशन जो है वह अपने जो मेन एम था उस पर काम नहीं कर रहा है। तो अब इसको 75 ईयर्स हो चुके हैं, इस बार इसकी 2020 में सेवेंटी फिफ्थ एनिवर्सरी इसकी सेलिब्रेट की गई है, पर नीड है इसमें कुछ चेंजेस लाने के लिए, और मेनली जो चेंजेस लाए जाने चाहिए वह इन जो पी फाइव कंट्रीज़ में इनमें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ल्ड पोलियो डे किस दिन मनाया जाता है? और इसका सही आंसर है ऑप्शन डी, 24 अक्टूबर को। 24 अक्टूबर को वर्ल्ड पोलियो डे जो है वह सेलिब्रेट किया जाता है। इस बार की थीम थी a win against polio is a win for global health, मतलब एक जीत पोलियो के अगेंस्ट वो एक जीत होगी ग्लोबल हेल्थ की। ठीक है, ये जो डे है वह इस्टेब्लिश किया गया था रोटरी इंटरनेशनल के द्वारा, जिन्होंने जॉनक साल्क, ठीक है, उनकी जो वर्क था, जो इन्होंने उनकी जो टीम थी उन्होंने वैक्सीन बनाई थी एक्चुअली, ठीक है, पॉली पोलियो के खिलाफ जो है अगेंस्ट में इन्होंने वैक्सीन बनाई थी, उन्हीं की याद में जो है वह रोटरी इंटरनेशनल के द्वारा यह दिन सेलिब्रेट किया जाता है। पूरा वर्ल्ड जो है वह पोलियो से फ्री हो गया है, एक्सेप्ट अफगानिस्तान और पाकिस्तान को छोड़कर, ये दो कंट्रीज़ को छोड़कर पूरा वर्ल्ड जो है वह पोलियो फ्री है। और डिवीजन आंसर्स की बात करें तो कल हमने आपसे क्वेश्चन पूछा था, हाल ही में किस मंत्रालय ने ई धरती जियो पोर्टल लॉन्च किया, और इसका सही आंसर है ministry of housing and urban affairs, option B. ठीक है, इसमें क्या था, ई धरती जियो पोर्टल जो हमारी लिगेसी हेरिटेज है, जो हमारी विरासत वाली जो चीज़ें हैं उनको मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम से इंटीग्रेट करना, जो हमारे मैप्स हैं, जो लीज प्लान्स वगैरह हैं उनको। तेईस अक्टूबर के रिवीजन आंसर, पहला क्वेश्चन बिल्कुल ठीक है कि जो ऐश्वर्या श्रीधर है उन्हें 2020 का wild life photographer of the year award मिला है। नेक्स्ट जो है वो गलत है क्योंकि जो आईआईटी खड़गपुर है उसने डेवलप किया है कोवी रैप, जो कि जो कि लो कॉस्ट सबसे सस्ती किट है, ये पाँच हज़ार रुपये में ही बन गई। नेक्स्ट गलत है क्योंकि तमिलनाडु के द्वारा इंप्लीमेंट किया गया है स्मार्ट ब्लैक बोर्ड स्कीम, जो कि डिजिटल एजुकेशन की एक पहल है। नेक्स्ट जो है वह भी गलत है क्योंकि वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा रिलीज़ की गई है फ्यूचर ऑफ जॉब्स रिपोर्ट, जिसमें ये बोला गया है कि 2025 तक कई सारी जो जॉब्स है वो खतरे में पड़ जाएंगी। आप सभी के लिए क्वेश्चन है, हाल ही में I L O के शासी निकाय, जिन्हें बोला जाता है चेयरपर्सन के सॉरी गवर्निंग बॉडी के चेयरपर्सन के रूप में किसे चुना गया है? हाल ही में I L O के शासी निकाय के अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है?
आप इसका आंसर कमेंट बॉक्स में दीजिए। और आपके लिए जो क्वेश्चन है 24 अक्टूबर के, मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन ने डेडिकेट किया है परमानेंट कैंपस आईआईटी मंडी का नेशन को। नेक्स्ट है मांग ढेचू हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट, क्या यह नेपाल में लोकेटेड है? नेक्स्ट क्वेश्चन है उत्तराखंड, उत्तराखंड ने लॉन्च किया है integrated model agriculture village system. Next है एंडोरा, क्या यह आईएमएफ का 190वां मेंबर बना है? आप इसके आंसर जो है वो कमेंट बॉक्स में दीजिए। इसी के साथ आज का डिस्कशन यहीं समाप्त होता है। Thank you so much.